बच्चों, पिछले दो अध्याय में हमने देखा था कि किस प्रकार एक व्यापारी अपने व्यापारिक व्यवहारों को लेखाबद्ध करने के लिए एक तो पंजी प्रविष्टि बनाता है, यानी कि जनरल एंट्री करता है, और फिर उसी जनरल एंट्री के आधार पर खाता बही यानी कि लेजर बनाता है। अब इसी क्रम से हम आगे बढ़ते हुए पहुँचते हैं तलपट यानी कि TRIAL BALANCE पे। TRIAL BALANCE के अर्थ को हम एक देखें तो वास्तव में ये कोई खाता नहीं है, बल्कि एक विवरण है, एक विवरण पत्र है जो कि खाता बही में जो शेष आए हैं उनको लिपि, उनको लेखाबद्ध करता है, उनको लिखता है और कुल मिलाकर ये देखता है कि डेबिट और क्रेडिट दोनों ही साइड में खाता बही के जो शेष लिखे गए हैं वो सही है या नहीं, इसकी जांच हो सके। तो इसकी जांच कैसे हो पाती है कि खाता बही और पंजी प्रविष्टि में सभी प्रविष्टियां सही हुई है? सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पर यह है कि अगर हमने तलपट यानी कि TRIAL BALANCE बनाया और TRIAL BALANCE के दोनों साइड यानी कि डेबिट और क्रेडिट दोनों पक्षों का योग समान है, तो ये मान लिया जाता है कि हमने प्रारंभिक प्रविष्टियां जो की है यानी कि जनरल एंट्री जो की है, लेजर हमने जो बनाया है वो पूर्णतः शुद्ध है। तो तलपट के इस अर्थ को और अधिक अच्छे से समझने के लिए आइए तलपट के कुछ परिभाषाओं को देखें।
नॉर्थकॉट के अनुसार डेबिट एवं क्रेडिट के योग मिल रहे हैं, यह दिखाने के लिए सभी शेषों की जो सूची तैयार की जाती है उसे तलपट कहते हैं। बॉटली बॉय के अनुसार तलपट खाता बही के डेबिट तथा क्रेडिट पक्ष के शेषों को लेकर तैयार किया गया एक विवरण है, जिसका उद्देश्य खाता बही की गणित संबंधी शुद्धता की जांच करना है। कॉटर के अनुसार शेष परीक्षण खाता बही के खातों से निकाले गए डेबिट तथा क्रेडिट दोनों शेषों की एक सूची है, जिसमें रोकड़ बही, रोकड़ तथा बैंक शेष को भी सम्मिलित किया जाता है। पिकल्स के अनुसार वित्तीय अवधि के अंत में खातों के शेष ज्ञात किया जाता है और एक सूची जनरल के प्रारूप में जांच करने हेतु बनाई जाती है कि डेबिट का योग क्रेडिट के योग के बराबर है या नहीं। शेषों के इस प्रकार को ही शेष परीक्षण कहा जाता है।
तो हमने तलपट की जो विभिन्न परिभाषाएं देखी, इसके आधार पर हम सीधे सरल शब्दों में कह सकते हैं कि तलपट यानी कि TRIAL BALANCE वास्तव में एक ऐसा विवरण पत्र है जिसके आधार पर खातों के जो प्रारंभिक खाते हैं, प्रारंभिक लेखे हैं, उनके गणितीय शुद्धता की जांच की जा सकती है। अब अगर हम आगे बढ़ें और देखें कि वास्तव में तलपट की विशेषताएं क्या हैं, तो तलपट के इन विशेषताओं के आधार पर हम इसको और अच्छे से समझ पाएंगे। पहली विशेषता इसकी ये है कि निश्चित तिथि के आधार पर इसका लेखा किया जाता है, यानी कि तलपट के अंतर्गत जिन शेष यानी बैलेंस को हम लिखते हैं वो किसी निश्चित अवधि के, यानी कि या तो एक वर्ष के दौरान के या छः माह के दौरान के, यानी कि जब भी वो व्यापारी अपने बुक्स ऑफ अकाउंट क्लोज करता है उस वित्तीय वर्ष के दौरान के वो खाते वो शेष होते हैं। दूसरा इसकी महत्वपूर्ण विशेषता है कि इसमें डेबिट और क्रेडिट दो अलग-अलग पक्षों, पक्ष होते हैं और अलग-अलग डेबिट और क्रेडिट में अलग-अलग अमाउंट्स की इसमें एंट्री की जाती है। अ, साथ में इसका जो मुख्य उद्देश्य होता है वो जैसे कि हमने इसके मीनिंग में देखा कि हमने जो प्रारंभिक लेखे किए हैं, जनरल लेजर जो हमने बनाया है, उनमें गणितीय त्रुटि ना हुई हो यानी गणितीय शुद्धता हो, इस बात की जांच करना होता है। अगली विशेषता हम दे सकते हैं कि दोनों, अ, जो पक्ष का, दोनों जो साइड होते हैं उनका टोटल अगर बराबर आता है तो हम ये मान सकते हैं कि प्रारंभिक लेखे जो बनाए गए हैं वो शुद्ध है। हालांकि हम आगे देखेंगे कि कई बार ऐसी, अ, स्थिति भी बन जाती है जब डेबिट क्रेडिट दोनों, अ, बराबर होने पर भी कुछ ना कुछ अशुद्धियाँ रह जाती है, तो इसके बारे में हम आगे देखेंगे। लेकिन फ़िलहाल हम ये कह सकते हैं कि 99% तो अगर, अ, टोटल बराबर आ जाता है डेबिट क्रेडिट का तो हम मान लेते हैं कि गणितीय अशुद्धि तो नहीं है। वैसी ही एक महत्वपूर्ण विशेषता इसकी ये है, अ, कि ये एक निश्चित प्रारूप में बनाया जाता है। इसके अंतर्गत बहुत सारी विधियों का हम अध्ययन करेंगे आगे और हम देखेंगे कि अलग-अलग जो विधियां होती हैं उन सबके लिए कुछ निश्चित प्रारूप होते हैं और उन प्रारूप को ध्यान में रखते हुए ही तलपट का निर्माण किया जाता है। एक इसकी महत्वपूर्ण विशेषता ये है कि वास्तव में ये एक तलपट है, एक सूची है, इसको हम लेखा या अकाउंट्स नहीं कह सकते क्योंकि ये केवल जो अकाउंट्स बने हुए होते हैं, लेखे जो बने हुए होते हैं, केवल उनके शेष को ये, अ, लिखा जाता है इसके अंतर्गत, यानी कि उनके शेष या बैलेंस की एक सूची बनाई जाती है और उसके आधार पर गणितीय शुद्धता की जांच करने का प्रयास किया जाता है। तो ये तो थी तलपट की विशेषताएं। अब अगर हम बात करें कि तलपट बनाने के उद्देश्य क्या हैं, तो कुल मिलाकर जो विशेषताएं हैं उन्हीं में से हम बिंदु निकालकर उनके उद्देश्यों को भी हम, अ, बता सकते हैं। हम ये कह सकते हैं कि इसका मुख्य उद्देश्य है खातों की गणितीय शुद्धता की जांच करना।
हमने जो जनरल एंट्री की है, हो सकता है हमने जनरल एंट्री बिल्कुल सही की हो, लेकिन वहाँ पर अमाउंट हमने गलत लिख दी हो। एक उदाहरण के तौर पर हम ये कह सकते हैं कि नगद माल बेचा, यहाँ पर हमने प्रश्न में दिया गया है कि पाँच हज़ार रुपये का नगद माल बेचा, यहाँ पर हमने जनरल एंट्री सही की है विक्रय रोकड़ खाता डेबिट विक्रय खाता से, लेकिन अमाउंट हमने पाँच हज़ार की जगह पाँच सौ लिख दी। आप भी जब व्यवहारिक रूप से अपने क्वेश्चंस बनाते होंगे तो कई बार आपसे भी ऐसी गलती हो जाती होगी कि आप एक जीरो कम या ज़्यादा कर देते हैं। तो इस तरह की जो गलतियां होती हैं वो जब हम तलपट बनाते हैं तो बहुत आसानी से पकड़ में आ जाती है। तो ये एक इसका मुख्य उद्देश्य होता है खातों की गणितीय शुद्धता की जांच करना। दूसरे उद्देश्य की हम बात करें तो ये प्रारंभिक लेखों का परीक्षण करता है। जितने भी व्यवहार हमारे सामने आए हैं, हमने व्यवसाय में जितने भी व्यवहार हमने किए हैं, उन सबका, सबकी प्रविष्टि हमने की है या नहीं की है, कोई प्रविष्टि छूट तो नहीं गई है। जैसे आप प्रश्न में देखते होंगे कि 10 या 12 पॉइंट का कोई प्रश्न दिया है, एक के नीचे एक पॉइंट्स दिए जाते हैं। कई बार जनरल एंट्री करते समय गलती से हम एक आध पॉइंट छोड़ देते हैं, यानी एक आध डेट ऐसी रहती है जिसकी जनरल एंट्री हम करना छोड़ देते हैं। तो यहाँ पर ये इसकी अगर प्रविष्टि हमने छोड़ दी तो हमने उसकी अमाउंट भी छोड़ दी। अब उस अमाउंट को हमने यहाँ पर गलती से छोड़ दिया प्रारंभिक लेखे करते समय, तो जाहिर सी बात है कि जब हम खतौनी करेंगे तो वहाँ भी उतनी अमाउंट का डिफरेंस आ जाएगा। और क्योंकि पंजी प्रविष्टि के आधार पर खतौनी की जाती है और खतौनी के शेष के आधार पर तलपट बनाया जाता है, तो बिल्कुल निश्चित है कि तलपट में भी उतनी ही अमाउंट से फिर बैलेंस जो है आपका वो गड़बड़ा जाएगा, बैलेंस मिल नहीं पाएगा। तो कहाँ पर गलती हुई प्रारंभिक लेखे में, इसकी जांच भी तलपट के द्वारा आसानी से की जा सकती है। तीसरा एक उद्देश्य हम कह सकते हैं कि लेनदार और देनदार की जो सूची बनाई गई है उसका परीक्षण करना। जब बहुत ज़्यादा मात्रा में लेनदार और देनदार होते हैं तो उनकी एक सूची बना ली जाती है, एक लिस्टेड उनको कर दिया जाता है और बहुत सावधानी से फिर उनको तलपट में लिखा जाता है। अगर कोई देनदार या लेनदार लिखने से छूट गया है या हम उसको लिखना भूल गए हैं तो वो भी बहुत आसानी से तलपट बनाते समय पकड़ में आ जाता है। वैसे ही इसका उद्देश्य हम ये कह सकते हैं कि अंतिम खाता बनाने के लिए ये काफ़ी उपयोगी सिद्ध होता है। जब हम आगे के कुछ अध्याय पढ़ेंगे जिसमें हम अंतिम खाते बनाएंगे, जिसके अंतर्गत हम व्यापार लाभ हानि खाता के आधार पर चिट्ठा बनाना शुरू करेंगे, तो वहाँ हम देखेंगे कि वास्तव में जो हमारे प्रश्न होंगे वो एक प्रकार के तलपट ही होंगे, यानी कि तलपट में जो शेष हम प्राप्त करते हैं उन्हीं शेष के आधार पर फिर हम अंतिम खाते बनाते हैं। तो एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि तलपट में दिए गए शेष ही अंतिम खाते का आधार होते हैं, उनके आधार पर ही हम अंतिम खातों का निर्माण करते हैं।
ठीक इसी प्रकार एक इसका उद्देश्य ये भी है कि तुलनात्मक अध्ययन करने में यह सहायक होता है। एक वर्ष का जो तलपट होता है उसकी अन्य वर्ष के तलपट से तुलना करके हम बहुत आसानी से पता लगा सकते हैं कि किसी खाते का शेष किसी वर्ष में गत वर्ष की अपेक्षा घटा है या बढ़ा है। तो ये तो बात हमने कही तलपट के उद्देश्यों की। अब अगर हम देखें कि वास्तव में ये जो तलपट है इसका प्रारूप कैसा होता है, तो हमने देखा कि अलग-अलग विधियों के आधार पर हालांकि इसमें थोड़ा बहुत परिवर्तन होगा, लेकिन मुख्य रूप से अगर हम देखें तो एक ऐसा प्रारूप हमारे सामने आता है जिसको हम हर विधि में प्रयोग में ला ला सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम जिस प्रारूप को देख रहे हैं इसमें जो पहला कॉलम है वो है खाते का नाम। जिस भी खाते से बैलेंस शेष हम निकाल के ला रहे हैं उसका नाम हम लिखेंगे, जिसे हम विवरण भी कह सकते हैं। दूसरा यहाँ पर आता है खाता पृष्ठ, यानी कि खाता बही के जिस पृष्ठ से हम शेष तलपट में निकाल कर ला रहे हैं उसके खाता पृष्ठ को हम यहाँ पर लिख सकते हैं। तीसरे क्रम पर आता है डेबिट अमाउंट, यानी कि अगर उस खाते का डेबिट शेष है तो हम डेबिट में उसके अमाउंट लिखेंगे। और चौथा कॉलम आता है क्रेडिट अमाउंट, यानी कि अगर किसी खाते का क्रेडिट शेष है तो उसको हम क्रेडिट साइड में लिखेंगे। तो ये एक ऐसा प्रारूप है जिसके आधार पर लगभग सभी विधियों के अंतर्गत तलपट बनाया जा सकता है। अब अगर हम बात करें तलपट बनाने की विधियों की, तो मुख्य रूप से हम तलपट बनाने की चार विधियों का प्रयोग कर सकते हैं, जिसमें सबसे पहली विधि है योग विधि, जिसे हम टोटल मेथड भी कहते हैं। दूसरी विधि है शेष विधि, यानी कि बैलेंस मेथड। तीसरी विधि है योग और शेष विधि, ये कंबाइंड मेथड है, योग विधि और शेष विधि दोनों को जोड़कर हम यहाँ पर सॉल्व करते हैं क्वेश्चन। और चौथी जो विधि है उसकी मुख्य विशेषता यह है कि इसके अंतर्गत समान योग वाले खातों को छोड़कर बाकी के लिए तलपट बनाया जाता है। तो इसका नाम ही यही है, समान योग वाले खातों को छोड़कर तलपट। अब अगर हम पहली विधि की बात करें, यानी कि योग विधि, टोटल मेथड, इसके अंतर्गत हम क्या करते हैं कि जितने भी खाते होते हैं हमारे पास उनका योग हम लिखते हैं। कौन सा योग? डेबिट का योग और क्रेडिट का योग, क्योंकि खाता बही हम पहले से बना चुके हैं। हमने देखा कि जब हम खाता बही बनाते हैं तो उसके दो पक्षकार होते हैं, एक डेबिट पक्ष और क्रेडिट पक्ष। इन्हीं के आधार पर हम बैलेंस यानी कि शेष जो होता है वो कैलकुलेट करते हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं योग विधि की, तो योग विधि में हम बैलेंस ना लिखकर, शेष ना लिखकर उन खाते के योग को लिखते हैं और फिर उस योग के आधार पर हम तलपट तैयार करते हैं। अब बात करें अगर हम योग विधि के गुण की, तो सबसे महत्वपूर्ण बात इसमें यह है कि इसमें सभी प्रकार के खाते का योग लिखा जाता है, चाहे वो डेबिट क्रेडिट दोनों बराबर शो कर रहे हो या फिर उसमें अंतर आ रहा हो, दोनों ही प्रकार के योग लिखे जाते हैं।
और दूसरी महत्वपूर्ण बात हम इसमें देखते हैं कि तलपट का जो योग है अगर वो बराबर होता है तो ये एक प्रकार से ये प्रकट करता है कि इसमें गणितीय शुद्धता बनी हुई है। दूसरा अगर हम बात करें इसके दोष की, तो एक तो इसके आधार पर हम अंतिम खाते तैयार नहीं कर सकते। स्पेशली हम देखते हैं कि तलपट जो होता है, TRIAL BALANCE जो होता है, वो अंतिम खातों का मुख्य आधार होता है। लेकिन जब हम उसी तलपट का निर्माण योग विधि से करते हैं तो वहाँ पर अंतिम खाता उस योग से बना पाना असंभव होता है। दूसरा इसका दोष एक ये होता है कि बहुत ज़्यादा प्रचलित ये नहीं है, क्योंकि टोटल जो होता है दोनों साइड के योग के आधार पर ये बनाया जाता है। एक तो मेथड का, काफ़ी लंबा होता है और बहुत सारी चीज़ों का आधार नहीं मिल पाता, जैसे इससे हम अंतिम खाते नहीं बना पाते हैं, खातों के शेष हम ज्ञात नहीं कर पाते हैं। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ये कहा जा सकता है कि बहुत अधिक प्रचलित विधि ये नहीं है। दूसरी विधि की हम बात करें तो दूसरी विधि है शेष विधि। जैसे कि हमने पहले भी देखा कि खाता बही का जो डेबिट साइड होता है और जो क्रेडिट साइड होता है, दोनों साइड को हम पहले टोटल करते हैं और फिर हम शेष निकालते हैं। जैसे हम यहाँ पर देख रहे हैं रोकड़ खाता, इसमें डेबिट साइड का जो टोटल है ये दस हज़ार है और क्रेडिट साइड का जो टोटल है वो आठ हज़ार है, यानी कि यहाँ पर शेष जो निकल रहा है क्रेडिट साइड में वो दो हज़ार निकल रहा है। ऐसे ही हम जब खाता बही बना रहे थे, लेजर बना रहे थे, तो हमने देखा कि बहुत सारे खाते हम ऐसे बनाते हैं जिनमें जो शेष निकलते हैं, बैलेंस निकलते हैं, उन शेष, उन बैलेंस के आधार पर हम तलपट बना सकते हैं। तो इसे ही हम शेष विधि कहते हैं। बात करें अगर हम शेष विधि के गुण और दोष की, तो सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पर हम देखते हैं कि इसका जो एक गुण है वो है समय और श्रम की बचत, क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास शेष जो है, बैलेंस जो है वो निकला हुआ रहता है। सिर्फ हमको बहुत सावधानी से ये देखना रहता है कि वो डेबिट शेष है कि क्रेडिट शेष है, डेबिट बैलेंस है कि क्रेडिट बैलेंस है, और उसके अकॉर्डिंग हमको नियमानुसार उसको डेबिट या क्रेडिट साइड में लिखना होता है। दूसरी इसकी विशेषता या इसका गुण हम कह सकते हैं कि समान योग वाले खाते को इसमें लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि हम यहाँ पर बात कर रहे हैं शेष विधि की, जहाँ पर डिफरेंस आए, जहाँ पर बैलेंस निकले, उसको हम यहाँ पर लिखेंगे। अगर दोनों साइड का टोटल बराबर है, डेबिट क्रेडिट का टोटल बराबर है, तो वहाँ पर शेष निकलता ही नहीं है, तो हम यहाँ पर लिख नहीं सकते हैं। तीसरी एक महत्वपूर्ण बात इसकी यह है कि अंतिम खातों का यह आधार बन सकती है। शेष जब हम निकाल लेते हैं तो उन्हीं शेष के आधार पर, उन्हीं बैलेंस के आधार पर हम फाइनल अकाउंट यानी कि अंतिम खाते बना सकते हैं। और ये एक महत्वपूर्ण बात इसमें यह भी है कि इसके एक बार अगर हम इसका अवलोकन करें, इसको देखें तो बहुत सारे खाते के बारे में हमको जानकारी प्राप्त हो जाती है। पूरी लिस्ट हमारे सामने आ जाती है कि क्रय खाते का कितना बैलेंस है, विक्रय खाते का कितना बैलेंस है, रोकड़ की क्या स्थिति है, बैंक की क्या स्थिति है। तो बहुत सारी जानकारियाँ हमको इन शेष के आधार पर प्राप्त हो जाती है। तो ये तो बात कही हमने इसके गुण यानी कि विशेषताओं की। इसमें कुछ दोष भी हैं, आइए दोष पर एक नज़र डालें। तो सबसे पहले तो हम ये कह सकते हैं तलपट का योग जो होता है वो जनरल के योग से मैच नहीं करता, क्योंकि सिर्फ शेष के आधार पर हम बनाते हैं, योग विधि को हम यहाँ पर यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है कि जो तलपट का योग है वो जनरल के योग से मैच नहीं करेगा। दूसरा हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि सभी खाते जो है वो तलपट में नहीं लिखे जाते, जिनके योग जो है डिफरेंस रहते हैं, जिनके योग में अंतर रहता है, केवल उन्हीं के योग, उन्हीं के जो शेष रहते हैं उनको हम लिखते हैं। और तीसरा एक दोष ये है कि ऐसी कंडीशन में अशुद्धि को खोज पाना काफ़ी कठिन होता है। हालांकि कुछ ऐसे नियम, कुछ ऐसे ट्रिक होते हैं हमारे पास कि हम अशुद्धियों को खोजने का प्रयास करते हैं, लेकिन फिर भी कई बार सभी मेथड में, चाहे वो योग विधि हो, शेष विधि हो या अन्य कोई विधि, अशुद्धियों को खोजना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है। आ, उसके बाद जो हमारी तीसरी विधि है वो है योग शेष विधि। बहुत स्पेशल या नया इसमें कुछ भी नहीं है। इसमें फॉर्मेट का जो रूप होता है, प्रारूप जो होता है, उसको थोड़ा सा बढ़ा दिया जाता है और एक ही फॉर्मेट में योग विधि और शेष विधि को कंबाइंड करके बनाया जाता है। एक नज़र डालें हम इसके फॉर्मेट में तो कुछ इस प्रकार का फॉर्मेट हमारे सामने आता है, जिसमें एक जो कॉलम रहता है उसमें हम खातों के नाम लिखते हैं और उसके बाद के जो दो कॉलम होते हैं वो डेबिट और क्रेडिट योग विधि को दर्शाते हैं और उसके बाद के जो दो कॉलम होते हैं वो शेष विधि के डेबिट और क्रेडिट बैलेंस को दर्शाते हैं। अब इसकी अगली रीति की अगर हम बात करें तो वो है समान योग वाले खातों को छोड़कर तलपट बनाना, यानी कुल मिलाकर देखा जाए तो ये वही मेथड है जिसे हम योग विधि कहते हैं। इसके अंतर्गत हम जो योग, जो टोटल जो अमाउंट होती है, जो बैलेंस होता है, उसके आधार पर हम इस विधि के अंतर्गत तलपट बनाए बनाते हैं। लेकिन बहुत ज़्यादा इस विधि का प्रयोग नहीं किया जाता क्योंकि ऑलरेडी हम योग विधि और शेष विधि दोनों को यूज़ करके एक खाता बना सकते हैं, तलपट हम बना सकते हैं। तो अलग से फिर से इस विधि से तलपट बनाना आवश्यक नहीं समझा जाता, तो इस विधि का प्रयोग बहुत कम किया जाता है व्यवहारिक रूप से। अब अगर हम बात करें कि क्या तलपट शुद्धता का अंतिम प्रमाण है, तो सीधे सटीक शब्दों में हम कह सकते हैं कि नहीं। ऐसा इसलिए क्योंकि बहुत सारे कंडीशन ऐसे होती हैं जब दोनों साइड यानी कि डेबिट और क्रेडिट साइड का टोटल बराबर होने के बाद भी कहीं ना कहीं कोई गणितीय अशुद्धि ऐसे रह जाती है जो पकड़ में नहीं आती। हमको ऐसे लगता है कि तलपट जो है वो डेबिट और क्रेडिट के समान शेष को प्रदर्शित कर रहा है, समान जो उसका टोटल है वो बराबर बता रहा है। यानी कि हमने जो प्रारंभिक लेखे किए हैं, जनरल लेजर जो हमने बनाए हैं वो 100 परसेंट राइट है, लेकिन ऐसा कहना कहीं ना कहीं गलत होगा। आ, कुछ अशुद्धियाँ ऐसी होती हैं जो पकड़ में नहीं आती। एक उदाहरण के तौर पर हम देखें कि हमने एक TRIAL BALANCE बनाया, यहाँ पर हमको परचेस लिखना चाहिए था वन थाउजेंड, लेकिन हमने परचेस लिखा डेबिट में ही लिखा और वहाँ हम लिख दिए वन हंड्रेड। यहाँ पर नाइन हंड्रेड का जो है वो डिफरेंस आ गया। आगे चल के कहीं हमको जहाँ पर कैश लिखना चाहिए था 5100, वहाँ पर हमने लिख दिया 6000। अब वो जो 900 वाली गलती हुई थी परचेस में वो कहीं ना कहीं कैश लिखते समय कवर हो गई। अब यहाँ पर TRIAL BALANCE तो हमारा टैली हो जा रहा है, बराबर हो जा रहा है, लेकिन फिर भी गलती तो हुई है। जहाँ जनरल में हमने परचेस की अमाउंट को 1000 लिखा था, वहाँ लेजर में वो 100 हो गया, या हो सकता है लेजर में 1000 रहा हो, TRIAL BALANCE में आते समय एक जीरो हम गायब कर दें। जनरली हम ऐसा करते हैं कई बार क्वेश्चन बनाते समय कि एक आध जीरो छूट जाता है या एक जीरो हम बढ़ा देते हैं। आ, तो कुछ गलतियां ऐसी होती है जो एक दूसरे के इफेक्ट को ख़त्म कर देती हैं। इस तरह की जो गलतियां होती है वो तलपट में भी पकड़ में नहीं आ पाती। तो हम ये नहीं कह सकते हैं कि तलपट के दोनों पक्षों का योग बराबर हो जाना गणितीय शुद्धता को का पूरा का पूरा प्रमाण है। अब अगर हम बात करें कि ऐसी कौन-कौन सी अशुद्धियां हैं जो तलपट से प्रकट होती हैं और ऐसी कौन-कौन सी अशुद्धियां हैं जो तलपट से प्रकट नहीं होती, तो सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं उन अशुद्धियों को जो कि तलपट से प्रकट नहीं होती। इसके अंतर्गत सबसे पहली बात आती है कि छूट जाने वाली अशुद्धियाँ। कुछ अशुद्धियाँ ऐसी होती है जो जिनका हम जनरल ही नहीं करते हैं। जैसे हमने पहले बात कही, प्रारंभिक लेखे जब हमने किए, हमारे पास क्वेश्चन में 10 पॉइंट थे, हम 9 पॉइंट के जनरल एंट्री कर दिए, एक पॉइंट ही छूट गया। अब अगर वो जनरल में छूट गया तो वो लेजर में भी छूट गया, लेजर में छूट गया तो TRIAL BALANCE में भी छूट गया। अब TRIAL BALANCE तो बराबर आएगा ही आएगा, क्योंकि ना वो उससे जनरल प्रभावित हो रहा है ना उससे लेजर प्रभावित हो रहा है। तो ऐसी अशुद्धियां जो पूरी की पूरी एंट्री को ही गायब करके हो जाती हैं तो वो तलपट में फिर पकड़ में नहीं आती हैं।
दूसरी अशुद्धि होती है सैद्धांतिक अशुद्धियाँ। कई बार हमने देखा कि दोहरा लेखा प्रणाली पर आधारित है हमारी ये पूरी की पूरी लेखांकन प्रक्रिया, डबल एंट्री सिस्टम पर आधारित है। दो पक्षकार होते हैं, डेबिट और क्रेडिट। बहुत सारे सिद्धांतों के बारे में हमने जाना। कई बार हम सैद्धांतिक अशुद्धियाँ कर देते हैं लेकिन अंकगणितीय अशुद्धियाँ नहीं करते, तो भी तलपट तो बराबर आ जाता है लेकिन कहीं ना कहीं गलती रहती है और वो पकड़ में नहीं आती। मान लीजिए परचेस हमको लिखना चाहिए था 1000 डेबिट में, लेकिन हमने परचेस की जगह लिख दिया ड्राइंग 1000 लिखा, डेबिट में ही लिखा, तो तलपट तो बराबर आएगा ही आएगा, लेकिन सैद्धांतिक रूप से ये कहाँ पर गलत हो गया? परचेस लिखना चाहिए था, गुड्स हमने परचेस किया, हम उसको ड्राइंग विड्रॉल आहरण नहीं मान सकते। तो कहीं ना कहीं गलती तो सैद्धांतिक रूप से हुई है, भले हमारा TRIAL BALANCE जो है वो बराबर आ गया। तीसरी अशुद्धि होती है जब गलत खाते पर सही पक्ष में हम एंट्री कर देते हैं, जैसे कि हमने बात की अभी, इसी आधार पर हम कह सकते हैं कि हालांकि डेबिट या क्रेडिट जो करना चाहिए था वो सही हुआ, लेकिन अमाउंट जो है वो अगर हम गलत लिख देते हैं तो भी इस तरह की अशुद्धियाँ पकड़ में नहीं आती हैं। अगली अगर हम बात करें प्रारंभिक लेखों में अशुद्धियों की, यानी कि जनरल में ही हमने गलत कर दिया, जनरल में ही हमने कहीं एक आध जीरो गायब कर दिया, तो उस कंडीशन में जनरल के बेस पे हमने लेजर बनाया, लेजर के बेस में हमने TRIAL BALANCE बनाया, तो हम जनरल या लेजर से उसको जब मिलाएंगे तो वो तो अशुद्धि पकड़ में आएगी नहीं, क्योंकि प्रारंभिक रूप में जब हमने जनरल बनाया तभी हमने उसको गलत कर दिया था। तो ये भी एक ऐसी अशुद्धि है जो तलपट से पकड़ आने वाली नहीं है। एक अशुद्धि होती है क्षतिपूरक अशुद्धि, जैसे कि हमने इसके पहले एक एग्जाम्पल देखा, गलती होती है लेकिन एक अमाउंट कहीं ना कहीं हम लिख देते हैं और उसकी क्षतिपूर्ति हो जाती है। एक उदाहरण के तौर पर हम कह सकते हैं कि ब्याज प्राप्त सौ रुपये, हमने ब्याज प्राप्त सौ रुपये जो है वो यहाँ पर गलती से पचास रुपये लिख दिए, उसके बाद क्रेडिट साइड में हमने लिखा पचास रुपये, उसके बाद कमीशन प्राप्त था पचास रुपये, तो उसको हमने लिख दिया गलती से सौ रुपये, तो ऊपर का जो पचास रुपये था वो इसके पचास रुपये में मिलके एडजस्ट हो गया, क्षतिपूर्ति हो गई। गलती हुई, लिखना चाहिए था आ, पहले जब सौ रुपये तो वहाँ हमने लिखा पचास रुपये, तो गलती तो हुई, सैद्धांतिक रूप से भी गलती हुई, लेकिन पकड़ में नहीं आई। तो कुछ ऐसी गलतियां होती हैं जो तलपट को बराबर दिखा देती हैं लेकिन पकड़ में नहीं आती कि गलती कहाँ पे हुई है।
ऐसी ही कुछ प्रविष्टियाँ खतौनी में लिखने से भी छूट जाती हैं। और जनरल एंट्री के बेस पे डायरेक्ट तलपट बना दिया जाता है, खतौनी में उनकी हुई ही नहीं, यानी कि वो खाते बने ही नहीं, तो तो भी TRIAL BALANCE बराबर हो जाता है। जब खतौनी में एंट्री ही नहीं है तो गलत सही या कम ज़्यादा अमाउंट होने की कोई संभावना ही नहीं बनती और TRIAL BALANCE फिर से टैली हो जाता है। हम ये मान लेते हैं कि TRIAL BALANCE, अ, टैली हो रहा है, यानी कि हमारे प्रारंभिक लेखे जो है, जनरल जो है वो सही है, लेकिन वास्तव में ऐसा होता नहीं है क्योंकि कोई ना कोई प्रविष्टि खतौनी करते समय छूट गई है। तो बहुत सारी ऐसी कंडीशंस बनती हैं जब हमको ऐसा लगता है, अ, कि TRIAL BALANCE बराबर है। अक्सर विद्यार्थियों को देखा जाता है कि जब एग्ज़ाम में हम TRIAL BALANCE के क्वेश्चन बनाना, अ, शुरू करते हैं तो हम, हमारा एक अंतिम प्रयास यही रहता है कि कैसे भी करके हमको दोनों साइड का टोटल बराबर ला देना है। फटाफट हम टोटल करते हैं और हम देखते हैं कि कितना कम ज़्यादा आ रहा है। तुरंत हम ढूंढते हैं कि ये अमाउंट कहाँ पर है और अगर वो मिल जाती है वो अमाउंट तो फटाफट हम उसको डेबिट या क्रेडिट जहाँ उसकी ज़रूरत है लिखते हैं और बैलेंस को बराबर कर देते हैं। कई बार ये ट्रिक सही भी शा-, साबित हो जाता है, लेकिन, अ, इस कंडीशन में बैलेंस का बराबर हो जाना ये नहीं दर्शाता है कि आपने जो TRIAL BALANCE बनाया है वो 100% सही है। अब हम यहाँ पर कुछ ऐसी अशुद्धियों की बात करें, अ, जो कि तलपट से प्रकट हो जाती हैं, या फिर हम ये कह सकते हैं कि कब हमको पता चलता है, अ, कि तलपट का मिलान सही हुआ है या नहीं। तो एक कंडीशन आती है, अ, जब एक पक्ष की खतौनी छूट जाती है, यानी एक साइड में हमने एंट्री की और दूसरी साइड में एंट्री नहीं की। हमने नगद माल बेचा, हमारी जनरल एंट्री यहाँ पर होनी चाहिए थी cash account debit to sale. Cash में हमने एंट्री कर दी लेकिन सेल्स अकाउंट में हमने उसकी एंट्री नहीं की। बहुत आसानी से पता चल जाता है कि कहाँ पर गलती हुई है। दूसरी अशुद्धि होती है उल्टी प्रविष्टि। कई बार हम विपरीत एंट्री कर देते हैं, यानी कि हमको एंट्री करनी चाहिए थी, आ, परचेस अकाउंट को हमको डेबिट करना चाहिए था, यानी उसकी अमाउंट को हमको डेबिट साइड में लिखनी, अ, चाहिए थी और हम लिख देते हैं क्रेडिट साइड में। तो जब हम, अ, कैलकुलेशन करते हैं उस पर हम ध्यान देते हैं तो ये अशुद्धियाँ भी, अ, समझ में आ जाती हैं। तीसरी एक, अ, कंडीशन बनती है जब टोटल जो होता है वह अशुद्ध होता है। हम रीटोटल करके देखते हैं तो हमको पता चलता है कि टोटल जो था वो गलत था और, अ, फिर उसके बाद हम, अ, रीटोटल करके, अ, उसकी जो भी गलतियाँ उसमें हुई रहती है, अमाउंट कम ज़्यादा, उसको हम सुधार सकते हैं। एक कंडीशन बनती है जबकि एक ही खतौनी दो बार कर दी जाती है। एक जो शेष होता है उसको हम दो बार लिख देते हैं। जब आप बना रहे होते हैं व्यवहारिक रूप से इसके प्रश्न तो आप देखेंगे कि कई बार आपसे भी ऐसी गलती होगी। बहुत सावधानी से हम प्रश्न को देखते हैं और एक-एक पॉइंट देख के हम उसको नोट करके उसका, अ, उसको सॉल्व करते हैं, लेकिन हो जाता है कई बार कि एक ही पॉइंट को हम डबल लिख देते हैं। तो दोबारा जब हम कैलकुलेशन करते हैं, दोबारा हम जब उस पर एक नज़र डालते हैं तो हम देखते हैं कि बहुत आसानी से अशुद्धियाँ, अ, समझ में आ जाती हैं।
साथ ही साथ यहाँ पर होती है अशुद्ध रकम से संबंधित कुछ अशुद्धियाँ, यानी कि अमाउंट जब हम गलत लिख देते हैं तो इस तरह की अशुद्धियाँ भी समझ में आ जाती हैं। अब हमने देखा कि बहुत सारी अशुद्धियाँ हैं जो तलपट से प्रकट भी हो जाती है, बहुत से अशुद्धियाँ हैं जो तलपट आ, मिलने के बाद प्रकट नहीं होती। लेकिन हमारी आ, खुद आ, की कुछ जिम्मेदारियाँ हैं, हम खुद हमको समझना चाहिए कि अगर ऐसी कोई कंडीशन बनती है, तलपट का मिलान नहीं होता है, तो हमको एक बार किन किन बातों को फिर से दोहराना चाहिए, क्या क्या ट्राई करना चाहिए। तो सबसे पहले हमको करना चाहिए पुनः जांच। तलपट को हम फिर से अपने क्वेश्चन को सामने रखें, बहुत बारीकी से हम देखें कि कोई पॉइंट लिखने से छूट तो नहीं गया, या कोई पॉइंट रिपीट तो नहीं हो गया, दो बार तीन बार तो नहीं लिखा गया, या अमाउंट कहीं डेबिट क्रेडिट लिखने में गलती तो नहीं हुई, इस बात की जांच कर लेनी चाहिए। या फिर हमको एक काम और करना चाहिए कि प्रारंभिक लेखों की जांच कर लेनी चाहिए। हो सकता है जनरल और लेजर से पोस्टिंग करने में कहीं ना कहीं कोई गलती हुई हो, तो इस बात से भी हमको संतुष्ट हो जाना चाहिए चेक करके। एक काम हम ये भी कर सकते हैं कि लेजर की भी हम जांच करें, जनरल के साथ साथ हम लेजर की भी जांच करें और इसके साथ साथ हम रोकड़ बही की जांच भी जरूर करें। मैक्सिमम जो व्यवहार होते हैं वो रोकड़ से संबंधित होते हैं, नगद व्यवहार होते हैं, तो नगद व्यवहार के आधार पर हम ये कह सकते हैं कि रोकड़ खाते के गलत होने की थोड़ी सी संभावना ज़्यादा रहती है, तो रोकड़ खाते को हमको विशेष तौर पे जांच लेना चाहिए। तो ये कुछ ऐसे आधार बनते हैं जिनसे हमको पता चल जाता है कि गलती कहाँ पर हुई है। लेकिन इतनी मेहनत के बाद भी हमने जनरल भी चेक कर लिया, लेजर भी चेक कर लिया, TRIAL BALANCE को जैसे जैसे चेक कर सकते थे कर लिया, फिर भी अगर कोई बैलेंस पकड़ में नहीं आता है तो लास्ट एक ऑप्शन बचता है उच्चंत खाता यानी कि सस्पेंस अकाउंट। हम उतनी ही अमाउंट को सस्पेंस अकाउंट यानी कि उच्चंत खाता में डाल देते हैं और तलपट को क्लोज करके उसका बैलेंस बराबर कर देते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम एक तलपट में देख रहे हैं कि डेबिट साइड का जो टोटल है वो टेन थाउजेंड है, क्रेडिट साइड का जो टोटल है वो नाइन थाउजेंड टू हंड्रेड आ रहा है। बार बार हमने जांच की, बार बार हम कैलकुलेशन करें, हमने जनरल भी देख लिया, लेजर भी देख लिया, TRIAL BALANCE के जो बैलेंसेस थे उनको भी देख लिया, लेकिन अशुद्धि कहीं पर समझ में नहीं आई, पकड़ में नहीं आई। तो ऐसी कंडीशन में हमने 800 को सस्पेंस अकाउंट में डाला और 10,000 से इस TRIAL BALANCE को क्लोज कर दिया। तो ये यहाँ पर हम, हमने इंट्रोड्यूस किया सस्पेंस अकाउंट यानी कि उच्चंत खाता को। लेकिन बहुत सावधानी से आपको चेक कर लेना है, जनरल भी, लेजर भी, TRIAL BALANCE भी। ऐसा नहीं कि क्योंकि ये नियम है उच्चंत खाते का, सस्पेंस अकाउंट का, तो क्वेश्चन में अगर एग्जाम में अगर कोई भी क्वेश्चन आता है तो जो बैलेंस आता है उसको आप सस्पेंस अकाउंट में डालेंगे और बंद कर देंगे, ऐसा आपको नहीं करना है। लास्ट में जब सारा सारा कुछ चेक करने के बाद भी अगर बैलेंस नहीं आता है तो ही आपको सस्पेंस अकाउंट को यूज़ करना है।
अब अगर हम बात करें कुछ ट्रिक की, कुछ हेल्प, अगर TRIAL BALANCE नहीं मिलता, क्योंकि मैंने बताया सभी विद्यार्थियों का एक उद्देश्य होता है कि एग्जाम में जो क्वेश्चन आए हैं उसको कैसे भी करके उनका तलपट जो है डेबिट क्रेडिट बराबर कर देना है। अगर एक बार में बराबर आ जाता है तब तो बहुत खुशी की बात होती है, लेकिन नहीं आता है अगर तो कुछ ट्रिक हम लगा सकते हैं। कौन-कौन सी ट्रिक? एक तो फर्स्ट हम ये कर सकते हैं कि डेबिट और क्रेडिट दोनों साइड का हम डिफरेंस निकाल लें फटाफट कि टोटल नहीं आ रहा है तो डिफरेंस कितने का आ रहा है। फिर उस डिफरेंस के अमाउंट को हम क्वेश्चन में ढूंढ लें कि इतने डिफरेंस के अमाउंट कहीं छूट तो नहीं गई है, और अगर उस डिफरेंस की अमाउंट मिल जाती है तो हम फट से उसको जिस साइड में कम आ रहा है उधर लिख के बंद कर देते हैं। दूसरा ट्रिक हम ये कर सकते हैं कि जो डिफरेंस की अमाउंट आ रही है उसको हम दो से भाग दे देते हैं। कई बार क्योंकि इनकी अशुद्धियों का जो गणितीय अशुद्धि होती है उनका डबल इफेक्ट भी कई बार होता है, जैसे कि हमने अभी तक देखा। तो इस कंडीशन में अगर हम डिफरेंस की जो अमाउंट होती है उसको दो से भाग देते हैं तो जो अमाउंट आती है उसको भी हम क्वेश्चन में चेक कर लें कि उतनी अमाउंट कहीं छुटी हुई है क्या लिखने से, तो भी गलती पकड़ में आ जाएगी। तीसरी एक ट्रिक, अगर दोनों ट्रिक काम नहीं आई तो एक काम हम कर सकते हैं कि डिफरेंस की जो अमाउंट आ रही है ना, डेबिट क्रेडिट में जो डिफरेंस है उसको हम नाइन से डिवाइड कर देते हैं, और नाइन से डिवाइड करने के बाद अगर वो पूरा का पूरा डिवाइड हो जाता है, पॉइंट नहीं आता है, पूरा का पूरा डिवाइड हो जाता है, तो हम ये मान लेते हैं कि अमाउंट में कुछ प्लेस जो है वो आगे पीछे हो गया है, स्थान से संबंधित कुछ अशुद्धियाँ हो गई है। जैसे हमको लिखना चाहिए था, अ, seven thousand eight hundred ninety five और हमने कहीं ना कहीं उसको eight thousand seven hundred ninety five, five thousand eight hundred seventy nine ऐसा कुछ हमने गलती हमने की है। तो ये तीन ट्रिक है जिसके आधार पर आप अपने तलपट की गलतियों को पकड़ सकते हैं। तलपट के क्रियात्मक प्रश्नों को बनाने से पहले आइए हम तलपट के गोल्डन रूल पर एक नजर डालें। एक ऐसा गोल्डन रूल, चाहे आप तलपट को किसी भी विधि से बनाएं, योग विधि, शेष विधि या कंबाइंड मेथड से बनाएं, सभी विधियों में आपको इस गोल्डन रूल के अकॉर्डिंग ही TRIAL BALANCE बनाना है। आइए देखते हैं क्या है वो गोल्डन रूल। हमको यहाँ पर ध्यान रखना है कि ऑल एसेट्स यानी कि सभी संपत्ति, ऑल एक्सपेंसेस सभी प्रकार के व्यय, ऑल लॉस यानी सभी प्रकार की हानियां, इनको हमको हमेशा डेबिट साइड में लिखना है। इनका डेबिट बैलेंस होता है, इनको हमेशा डेबिट साइड में लिखना है। दूसरा मेथड, दूसरा, अ, इसका लॉ है ऑल लायबिलिटीज, जितने भी दायित्व हैं, ऑल इनकम जितनी भी आय हैं and all profit, all benefits, इन सबको हमको क्रेडिट साइड में लिखना है, यानी कि इनका हमेशा क्रेडिट बैलेंस होता है। सिर्फ दो लाइन के इस गोल्डन रूल को अगर हम फॉलो करते हुए TRIAL BALANCE बनाते हैं तो कभी भी हमारे TRIAL BALANCE के गलत होने की कोई संभावना नहीं रहती। अक्सर स्टूडेंट इस बात को याद करने में जुट जाते हैं कि किन-किन चीज़ों को डेबिट में लिखना है और किन-किन चीज़ों को क्रेडिट में लिखना है। कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो 50 से 75 ऐसी मदें होती हैं जिनके आधार पर हम 11th स्टैंडर्ड में तलपट बनाते हैं। इतनी मदों में ये याद रख पाना कि डेबिट क्या है और क्रेडिट, अ, क्या है, कौन सी मदें डेबिट और कौन सी मदें क्रेडिट होंगी, एक तो मुश्किल है और दूसरी बात कि ये मेथड भी गलत है। हमको अकॉर्डिंग टू गोल्डन रूल चलना है, जो कि हमने जनरल बनाते समय देखा था कि किस-किस कंडीशन में कौन-कौन सी प्रविष्टियाँ, कौन-कौन सी जो मदें हैं वो डेबिट में आती हैं और कौन-कौन सी मदें जो है वो क्रेडिट में आती हैं। एक एग्जाम्पल के तौर पर अगर हमको एक पॉइंट दिया गया है परचेस, तो यहाँ पर हमको सोचना नहीं है कि परचेस को हम डेबिट में लिखें कि क्रेडिट में, हमेशा परचेस डेबिट होगा, हमेशा सेल्स क्रेडिट होगा, ऐसा याद नहीं रखना है। परचेस हम करते हैं, गुड्स हमारे पास आता है, गुड्स अगर आती है तो वो डेबिट होता है, इसलिए इसको हमको TRIAL BALANCE में भी डेबिट में लिखना है। सेल जब हम करते हैं, सेल करते समय हमारे पास से गुड्स जाता है, गुड्स जब जाता है तो अकॉर्डिंग टू गोल्डन रूल वो क्रेडिट होता है, इसलिए हमको क्रेडिट में लिखना है। तो ओवरऑल हम ये कह सकते हैं कि जब हम TRIAL BALANCE बनाएं तो हमको याद करके TRIAL BALANCE नहीं बनाना है कि ये हमेशा डेबिट होता है या ये पॉइंट हमेशा क्रेडिट होता है। हमको पूरे रूल के, अ, हिसाब से बनाना है। और दूसरी बात, किस मद को हम डेबिट कर रहे हैं और किस मद को हम क्रेडिट कर रहे हैं उसका एक पर्याप्त कारण होना चाहिए, क्योंकि जनरल लेजर और TRIAL BALANCE ये कुछ ऐसे आधारभूत हमारे अध्याय हैं, चैप्टर्स हैं, जिनके आधार पर हम आगे के अध्यायों में अंतिम लेखों का निर्माण करेंगे। तो यहाँ पर अगर हम इसके सिद्धांतों को, इसके कंसेप्ट को समझकर क्रियात्मक प्रश्नों को हल करते हैं तो कहीं ना कहीं यही कंसेप्ट हमको आगे के अध्याय में काफ़ी सहयोगी सिद्ध होंगे।